दोस्तों, मूवी शुरू होती है दूसरे विश्व युद्ध के बाद से, जहां उस दौरान लड़ाई और तनाव से बचने के लिए शहर के कुछ अमीर लोग शहर को छोड़कर झील के किनारे एक शांत गांव में आकर रहने का फैसला करते हैं। उन्हीं परिवारों में से हम एक ऐसे अजीबो-गरीब परिवार को देखते हैं जिसकी मुखिया मैरी थी। मैरी का परिवार बहुत ज्यादा अमीर था और झील के किनारे उनका एक बड़ा सा महल भी था। मैरी का एक ठरकी सा हस्बैंड भी होता है जिसका नाम मारियो था। मारियो एक अयाश और बहुत ही आवारा किस्म का आदमी था जिसके पास आवारागर्दी करने के अलावा दूसरा और कोई काम नहीं था। अब क्योंकि मैरी उसके बारे में सब कुछ जानती थी इसलिए वो उसके ऊपर हमेशा कड़ी नजर रखती थी। अब हम देखते हैं कि मारियो और मैरी के साथ उसके छोटे भाई की वाइफ बाबरा भी रहती थी जिसका हस्बैंड 10 साल पहले जंग पर गया और कभी वापस ही नहीं आया। मैरी के शानदार महल में एक बेडरूम था जो कि उसके परदादा बिशप का था जो कि एक गे था। वो अपने बॉयफ्रेंड से मिलने अपने पूर्वजों के इस गांव में आया करता था, लेकिन यहाँ पर झील में डूबने की वजह से उसकी मौत हो गई थी। गांव वालों के मुताबिक उसके गे होने का राज गांव वालों को पता चल गया था, इसलिए उन्होंने बिशप को उसी झील में फेंक दिया। अब हम देखते हैं कि मारियो अपनी आर्मी रिटायरमेंट के बाद से काफी बोर हो रहा होता है, इसलिए वो अपनी वाइफ के पैसों पर ऐश करता था। वो अभी भी अपनी जमाने वाली जिंदगी जीना चाहता था जहां पर उसके कई सारी लड़कियों के साथ शारीरिक संबंध थे। साथ ही हमें पता चलता है कि मारियो बाबरा को मन ही मन पसंद करता था और उसके साथ इंटीमेट होने के लिए कुछ भी कर सकता है, लेकिन अपनी वाइफ के डर की वजह से ऐसा नहीं कर पाता। असल में मारियो पैसों के लिए अभी भी अपनी वाइफ पर ही निर्भर था, इसलिए उसकी वाइफ मैरी हमेशा उसको दबाकर रखती थी। एक दिन मारियो की मुलाकात मार्को नाम के एक लड़के से होती है जो कि लगभग बाबरा की उम्र का ही था। अब हम देखते हैं कि मार्को भी मारियो की तरह ही एक आवारा था। उसका अपनी बोट में झील में इधर उधर घूमने और अपने दोस्तों के साथ फालतू की बातें करने के अलावा उसके पास और कोई काम नहीं था और वो हमेशा अपनी बोट में ही रहता था। अब क्योंकि मारियो और मार्को का नेचर लगभग एक जैसा ही था, इसलिए उन दोनों के बीच में काफी अच्छी दोस्ती हो जाती है, जिसके बाद मारियो उसे अपने घर पर डिनर करने के लिए इनवाइट करता है। फिर एक रात जब सभी बैठकर डिनर कर रहे होते हैं तो मार्को जाता है कि मारियो की इस घर में कोई औकात नहीं है और यहाँ पर सिर्फ मैरी की ही चलती है। इसके बाद सभी बाबरा के हस्बैंड के बारे में बातें करने लगते हैं जो कि 10 सालों से जंग से नहीं लौटा था। वो बताते हैं कि बाबरा से उसकी शादी 10 साल पहले हुई थी जब वो 16 साल की थी और शादी के अगले ही दिन उसका हस्बैंड जंग पर चला गया, जिस वजह से वो अभी तक वर्जिन है। इसलिए मैरी बाबरा पर बहुत ही कड़ी नजर रखती है और एक पंछी की तरह उसे पिंजरे के अंदर कैद करके रखती है। वहीं मार्को से बाबरा की ऐसी हालत देखी नहीं जा रही थी और वो उसे यहाँ से भगाकर कहीं दूर ले जाना चाहता था जहाँ पर वो उसके साथ इंटीमेट हो सके। फिर डिनर के बाद मारियो मार्को को यहीं पर रात बिताने के लिए रिक्वेस्ट करता है और उसे वही कमरा देता है जहां पर मैरी के अंकल बिशप रहते थे। वहीं उस कमरे से मार्को को बाबरा का कमरा साफ दिखाई दे रहा था, जहां पर वो बाबरा को खुद को सेटिस्फाई करता हुआ देखकर उसके साथ इंटीमेट होने के लिए और भी ज्यादा तड़पने लग जाता है।
लेकिन फिर अगली सुबह उसे न चाहते हुए भी जाना पड़ता है। फिर मार्को जब अपनी बोट से वहां से निकल रहा था तभी मारियो उसे अपने साथ झील पर घूमने के लिए पूछता है, जिसके लिए मार्को भी रेडी हो जाता है। फिर झील में काफी देर तक भटकने के बाद मार्को मारियो को अपनी गर्लफ्रेंड के घर ले जाता है, जहां पर उसकी एक सहेली भी होती है, जिस पर मारियो कई बार ट्राई करने की कोशिश करता है, जिसके बाद वो सभी बोट पर नंगे होकर काफी एंजॉय करते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि आर्मी छोड़ने के काफी सालों बाद मारियो की लाइफ में एक ऐसा दिन आया था जहां पर उसने खुलकर एंजॉय किया, इसलिए वो इस बारे में सोचकर काफी इमोशनल हो जाता है। फिर एक शाम मार्को सामान लेने के लिए बाहर जाता है और जब वो वापस अपने घर लौटता है तो वो देखता है कि वहां पर मारियो उसकी गर्लफ्रेंड के साथ इंटीमेट हो रहा होता है। तभी पूछने पर मार्को की गर्लफ्रेंड उसे बताती है कि मारियो रात को सो नहीं पा रहा था क्योंकि उसे डरावने सपने आ रहे थे, इसलिए मैंने उसे अपने साथ सुला लिया। अब मारियो की इस हरकत से मार्को को सब समझ आ जाता है कि मारियो एक बहुत बड़ा ठरकी किस्म का आदमी है और वो अपने जिस्म की प्यास को बुझाने के लिए किसी के साथ भी इंटीमेट हो सकता है, चाहे वो उसका दोस्त ही क्यों ना हो। लेकिन इस बात का मार्को पर कुछ खास असर नहीं पड़ता क्योंकि वो अपनी गर्लफ्रेंड को लेकर ज्यादा सीरियस नहीं था। फिर मारियो मार्को के साथ कुछ दिन उसकी बोट पर रहने के बाद अपने घर वापस आ जाता है। अब वो अपनी वाइफ मैरी को बिना बताए मार्को के साथ घूमने गया था और वापस आकर वो अपनी वाइफ का सामना नहीं करना चाहता था, इसलिए वो अपने घर जाने से थोड़ा हिचकिचा रहा था। लेकिन वो अपने घर से कुछ दूर दूरबीन से देखता है कि वहां पर मैरी का कजिन अपनी दो जवान बेटियों के साथ आया हुआ है। अब क्योंकि मारियो को अपनी ठरक मिटाने के लिए दो और शिकार मिल गए थे, इसलिए वो तुरंत अपने घर वापस आ जाता है। इसके बाद वो उन दोनों जवान लड़कियों को अपनी बोट दिखाने के बहाने बाहर ले जाता है, जिसके बाद वो उनके साथ भी वही अश्लील हरकतें करना शुरू कर देता है। लेकिन तभी अचानक वहां पर उनका फादर आ जाता है और मारियो को ऐसा करते हुए देख लेता है। अब अपनी बेटियों के साथ उसको ऐसी हरकतें करता हुआ देखकर वो मारियो को खूब गालियां देता है और अपनी दोनों बेटियों को लेकर वहां से चला जाता है। उसी वक्त मार्को भी वहां पर मौजूद था और मारियो को ऐसा करते हुए देख रहा था। तभी उसके घर का माली मार्को को बताता है कि मारियो बहुत ही गिरा हुआ और एक नंबर का ठरकी आदमी है जो कभी कभी उसकी बेटी के साथ भी इंटीमेट होने के बारे में सोचा करता है। लेकिन उसने मारियो को धमकी दी थी कि अगर उसने कभी भी उसकी बेटी पर बुरी नजर डाली तो वो उसी पेड़ काटने वाले हथियार से उसकी गोटियां काट देगा। फिर अपनी बेइज्जती करवाने के बाद रात को मारियो मार्को से मिलने जाता है और उसे बताता है कि वो और बाबरा एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, लेकिन उसकी वाइफ मैरी की वजह से वो दोनों एक दूसरे के साथ इंटीमेट नहीं हो पाते। अब क्योंकि मारियो बाबरा के साथ इंटीमेट होना चाहता था, इसलिए वो मार्को से रिक्वेस्ट करता है कि वो बाबरा को उसकी बोट पर आने दे और वो मार्को को उसकी गर्लफ्रेंड को भी बोट पर बुलाने के लिए रिक्वेस्ट करता है ताकि बाबरा को कंपनी मिल जाए। फिर अगले दिन हम उन चारों को बोट पर देखते हैं जहां पर मारियो बाबरा के साथ बहुत मस्ती करता है। लेकिन इसी बीच हम बाबरा और मार्को को भी देखते हैं जो कि इशारों ही इशारों में एक दूसरे को हिंट देते हैं और मौका मिलने पर वो दोनों साथ में इंटीमेट भी होते हैं। इसके बाद मारियो अपने और बाबरा के लिए होटल में एक कमरा बुक करता है जहां पर आज उसका बाबरा के साथ इंटीमेट होने का पूरा प्लान था। उधर मार्को भी बोट पर अपनी गर्लफ्रेंड के साथ होता है, लेकिन उसको नींद नहीं आ रही थी, इसलिए वो देर रात को शहर की सड़कों पर निकल जाता है। वहां पर घूमते घूमते उसकी नजर एक आदमी पर पड़ती है जो बिल्कुल मारियो की तरह लग रहा था।
वो आदमी बहुत ही तेजी से साइकिल पर कहीं जा रहा होता है, लेकिन मार्को इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं देता। फिर अगले दिन जब रेस्टोरेंट में सभी खाना खा रहे थे तभी एक पुलिस ऑफिसर आकर मारियो को एक बुरी खबर सुनाता है और कहता है कि उसकी वाइफ मैरी की झील में डूबने से मौत हो गई। लेकिन उन दोनों को देखकर ऐसा लग रहा था कि उनको मैरी के मरने से ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ा। इसके बाद पुलिस मैरी की मौत की इन्वेस्टिगेशन में लग जाती है, जिस दौरान उसके हाथ में एक लेटर लगता है जो कि मारियो ने खुद अपनी वाइफ के लिए लिखा था, जिसमें मारियो ने बाबरा से अपने प्यार का इजहार किया था और शायद इसी वजह से परेशान होकर मैरी ने आत्महत्या कर ली, जिसके बाद पुलिस इस केस को आत्महत्या का केस बोलकर क्लोज कर देती है। फिर इसके कुछ दिनों बाद मारियो और बाबरा शादी कर लेते हैं और वो दोनों अपनी शादीशुदा जिंदगी में बिजी हो जाते हैं। वहीं मार्को भी अपनी जिंदगी में आगे बढ़ चुका था, लेकिन अब उसका उसकी गर्लफ्रेंड के साथ ब्रेकअप हो चुका था। फिर एक दिन मार्को मारियो और बाबरा से मिलने उसके घर पर जाता है, जहां पर उसे पता चलता है कि मारियो और बाबरा के बीच में रिलेशनशिप कुछ अच्छा नहीं चल रहा है। वहीं बीच में कुछ देर के लिए जब मारियो बाहर जाता है तब बाबरा मार्को से कहती है कि उसके मुताबिक मैरी ने सुसाइड नहीं किया बल्कि मारियो ने ही उसे मारा है। इस पर मार्को कहता है कि उसे भी ऐसा लगता है क्योंकि उस रात को उसने एक आदमी को देखा था जो बिल्कुल मारियो की तरह लग रहा था। शायद उस रात मारियो साइकिल से अपने घर पर वापस आया और उसने ही मैरी को झील में डुबाकर मार डाला। फिर एक दिन अचानक मारियो के घर पर एक आदमी आता है और वो और कोई नहीं बल्कि बाबरा का हस्बैंड जॉन होता है, जो कि पिछले दस सालों से लापता था। अब उसे वहां देखकर सभी शॉक्ड हो जाते हैं, लेकिन हमें पता चलता है कि वो यहाँ पर बाबरा के लिए नहीं आया बल्कि इसलिए आया है क्योंकि उसे उसकी सिस्टर की खुदकुशी की खबर मिली थी। आगे वो बताता है कि वो अपनी सिस्टर से लेटर के जरिए बातें किया करता था और उसकी सिस्टर को भी पता था कि उसका भाई जिंदा है और उसने ये बात सबसे छुपा कर रखी थी। असल में जंग के दौरान दुश्मनों ने उसे कैदी बना लिया था, जिसके बाद वो उसे इतना ज्यादा टॉर्चर करते थे कि उन्होंने उसके प्राइवेट पार्ट को भी काट दिया। अब अपने कटे हुए प्राइवेट पार्ट के चलते वो अपनी वाइफ को संतुष्ट नहीं कर सकता था, इसलिए वो वहां से कभी भी वापस घर नहीं आया। लेकिन अपनी सिस्टर की मौत की खबर ने उसे यहाँ पर आने के लिए मजबूर कर दिया। आगे वो उनसे कहता है कि उसकी सिस्टर आत्महत्या नहीं कर सकती क्योंकि उसने कुछ दिनों में उससे मिलने का वादा किया था और अपने आखिरी लेटर में उसने ये लिखा था कि वो मारियो को अपने घर से निकाल देना चाहती है। अब क्योंकि इस केस में एक नया मोड़ आ चुका था, इसलिए पुलिस इस केस को फिर से रीओपन करती है और एक नए सिरे से जांच करना शुरू कर देती है। इसके बाद मार्को जॉन से कहता है कि उसने मारियो को बहुत ही तेजी से कहीं जाते हुए देखा था और पुलिस की मदद से मार्को उस आदमी तक भी पहुंच जाता है जिसने मारियो को साइकिल किराए पर दी थी। इसके बाद साइकिल वाले आदमी की गवाही और नए सबूतों को देखते हुए पुलिस मारियो को गिरफ्तार करने आती है, लेकिन अब इस सबसे शर्मिंदा होकर मारियो पुलिस से कुछ देर का टाइम मांगता है और बिशप के कमरे में जाकर खुद को फांसी लगा लेता है। अब इस घटना के कुछ दिनों बाद जॉन अपनी पूरी संपत्ति बाबरा के नाम कर देता है और उससे कहता है कि वो कभी भी वापस नहीं आएगा क्योंकि उसने देश के बाहर अपना बिजनेस शुरू कर लिया है और वो वहां पर अपनी जिंदगी आराम से काट रहा है। जिसके बाद वो उसे बाय बोलकर वहां से चला जाता है। अब जिस दिन मारियो ने आत्महत्या की थी उसी रात मार्को और बाबरा एक दूसरे के साथ इंटीमेट होते हैं और अपने जिस्म की भड़की हुई आग को शांत करते हैं। अब बाबरा मार्को के साथ शादी करके अपनी बाकी की जिंदगी खुशी से बिताना चाहती थी, लेकिन मार्को उसे मना कर देता है और अपनी बोट पर वापस चला जाता है क्योंकि उसे कंफर्म नहीं था कि उस रात साइकिल पर मारियो ही था।
लेकिन उसने बाबरा के बोलने पर पुलिस को गलत बयान दिया, इसलिए उसको लगता है कि इन सबके पीछे बाबरा का ही हाथ था, इसलिए मार्को उसे बाय बोलकर हमेशा के लिए वहां से चला जाता है। और इसी के साथ ही ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है।